खबर डबरा से है जहां गुआले जिले में कुरोणा से पहली मौत हुई है डबरा तैसीर करहेने वाला मृतक गंगाराम उम्रा सी साल है नो मई को सैंपल लेने के बाद मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था जांच रिपोर्ट में मृतक आया कुरोणा पॉस्टिव डबरा प्रिशाषन ने कॉलोनी को सैंटाइस किया है मृतक के निवास से एक किलोमेटर के दायरे में आने जाने पर रोक लगाई गई है ये खबर आपको बता रहे हैं जांच वाले जरे में कॉरोणा से पहली मौत हुई है डबरा तैसीर का रहने वाला मृतक गंगाराम उम्र 80 साल का है 9 माई को सैंपल लेने के बाद मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया था महीं जांच रिपोर्ट में मृतक कॉरोणा पॉस्टिव पाया गया जांच यहां पर किसी भी प्रकार का कोई भी थेला कोई भी ब्योसाइक अद्विदी संचारत बिल्कुल भी नहीं होगी इसे कंटेनमेंट जोन गुशित किया जा चुका है इसकी एक चतुर्टिक सीमा तबल टोगीज रोड दूसरी चतुर्टिक सीमा बियो आपेस तीसरी चतुर्टिक सीमा धन्लू पानवाले के आहां से और चौती चतुर्टिक सीमा एंडी गरांडे होटल है इन सीमाओं को थूरी तरीके से लॉक कर दिया जा रहा है तो इसलिए आपको भी जोबी करना है आधे गंडे गंडे का समय है आप लोग तकाल बिवस्थत हो जाए और बिवस्थत होके जो भी आपकी आप में अगर बाहर के पुड़े का एक्टी भी रुका है तो सीमा आज ग्वालियर में 80 साल के वुज़ूर्ग डबरा के जो निवासी थे उनकी डेथ हो गई है उनको पहले से हाइपर टेंसन और हार्ड डिजीज और इस प्रकार से बीमार सुगर इस प्रकार से बीमारियां थी और साथ में उन्हें कोरोना का संक्रमण भी पाया गया है तो वो नौ तारिक को साम को हमारे जेच में भरती वे थे और उसके बाद अगले ही दिन उनकी डेथ हो गई थी और बाद में आज उनकी कोरोना की जहाँ से रेपोर्ट पॉजिटिव पाई गई है तो हम एरिया को कंटेन्मेंट कर रहे हैं